हेलो स्टूडेंट्स, मैं हूं Jitendra Ajmera the crazy programmers की तरफ से। आज वाले वीडियो में हम लेकर के आए हैं display devices and type part three. इससे पहले हमने इसके दो पार्ट बनाए हैं। अगर आपने अभी तक वो वीडियोस नहीं देखे हैं तो उनके लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अवेलेबल हो जाएंगे, वहाँ से आप वीडियोस देख लीजिए। तो ये वाला पार्ट हम शुरू करते हैं, ठीक है। फर्स्ट वाले वीडियो में मैंने बताया था डिस्प्ले डिवाइस क्या होती है, कैसे काम करती है, बेसिक वर्किंग, फंक्शनिंग और इनका क्या जो है यूनिट जो रहता है वो किस तरह से टास्क परफॉर्म करती हैं। सेकंड वाले फर्स्ट और सेकंड वाले वीडियो में हमने आपको अलग अलग तरह की डिस्प्ले डिवाइसेस बताई थी, ठीक है। जैसे ये जो है फर्स्ट वाले में हमने आपको सीआरटी और कलर सीआरटी के बारे में बताया था, सेकंड वाले में हमने आपको एलसीडी और एलईडी के बारे में बताया था। आज जो हम डिस्कस करेंगे DVST direct view storage tubes, plasma display और थ्री डिस्प्ले, ठीक है। तो Direct View Storage Tubes की हम बात कर लेते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे क्या होता है अगर हम देखें तो Direct View Storage, पहले एक बार आप डायग्राम देख लीजिए, आपको समझ में आ जाएगा। ये आप सबने कभी ना कभी डिवाइसेस देखी ही होगी, ठीक है। कई फिल्मों में आपने देखा होगा, ऐसे बड़े बड़े आर्मी कैंप में इस तरह की डिस्प्ले पे ऐसा आपको दिखाई देता होता है, ठीक है। अगर आपने इंजीनियरिंग करी है तो आपने ऑस्किलेटर्स देखे होंगे, ठीक है। ऑस्किलेटर्स क्या होता है, छोटा सा डिस्प्ले होता है, यहाँ पे ग्रीन कलर की लाइंस के अंदर ऑब्जेक्ट दिखते हैं, ठीक है। और अगर आपने कभी कहीं मतलब हॉस्पिटल्स वगैरह में कभी आपने विजिट किया तो वहाँ पे आपने जो मॉनिटरिंग डिवाइसेज होती हैं जो कि हार्ट बीट वगैरह को मॉनिटर करती, शो करती है, ठीक है, तो वो सारी भी जो डिवाइसेज है वो सब भी DVST में आती है, ठीक है। तो अब इसको DVST क्यों बोलते हैं मैं आपको बताता हूँ, ठीक है, क्योंकि फुल फॉर्म है Direct View Storage Tube. इसके अंदर ना कोई सीआरटी इस्तेमाल हो रही है, ना कोई एलईडी एलसीडी का डिस्प्ले काम में लिया जा रहा है, नथिंग। इसके अंदर सीधा बहुत सिंपल सा कंसेप्ट है कंसेप्ट है। ये जो है आपकी ये स्क्रीन, ये फॉस्फोरस अनेबल स्क्रीन है, ठीक है। और ये है आपका इलेक्ट्रॉनिक गन, यहाँ से जो है इलेक्ट्रॉन्स फायर किए जाते हैं और इस डिवाइस की मदद से उन इलेक्ट्रॉन्स को डिफरेंट टाइप ऑफ पोजीशंस पे फॉरवर्ड किया जाता है और जैसे वो इलेक्ट्रॉन हिट करता है फॉस्फोरस को, वहाँ फॉस्फोरस जो है ग्लो करने लगता है। तो उससे क्या होता है कि जैसे सपोज ये मुझे टी लिखना है तो इलेक्ट्रॉनों को यहीं पे फ्लो कराया जा रहा है, सीधा यहीं पे हिट कराया जा रहा है। तो इस पूरी स्क्रीन पे जहाँ जहाँ पे भी, ये पूरी स्क्रीन के बैक साइड में फॉस्फोरस है, तो जहाँ जहाँ पे इलेक्ट्रॉन हिट हुआ वहाँ वहाँ का फॉस्फोरस ग्लो करेगा और मुझे एक ऑब्जेक्ट दिखाई देगा इस तरह से। और इस तरह से देखिए लाइन क्रिएट कराई जा रही है। ये लाइट शेडो नहीं है कि फोटो खींचते वक्त लाइट चमकी है, ये इंटरनल आने वाली लाइट है जो दूसरी साइड से आ रही है हमें यहाँ दिख रही है। और ये देखिए उसी की मदद से यानी पूरी स्क्रीन ही फॉस्फोरस अनेबल है। देखिए लाइट ग्रीन में आपको दिख रही होगी पूरी ही, ब्लैक के अलावा इस ग्रीन को भी देखिए, लेकिन डिस्प्ले सिर्फ वहीं दिखेगा जहाँ जहाँ इलेक्ट्रॉन हिट हो रहे हैं, ठीक है। तो ये होता है आपका DVST, इसलिए इसको बोलते हैं Direct View Storage Tube. यहाँ पे सीधा इलेक्ट्रॉन को वहाँ हिट कराया जाता है जहाँ पे आपको फॉस्फोरस ग्लो कराना है, ठीक है। इसके अगर बात करें मेनली इसके अंदर दो तरह की गन काम में ली जाती है, प्राइमरी गन एंड फूड या फ्लड या सेकेंडरी गन। प्राइमरी गन क्या करती है, पिक्चर इन्फॉर्मेशन होल्ड करती है, और फ्लड और सेकेंडरी गन क्या करती है, ये स्क्रीन पे पिक्चर को डिस्प्ले कराने का काम करती है। अब कुछ और चीज़ें देख लेते हैं। इलेक्ट्रॉनिक गन, इलेक्ट्रॉन गन जो कि दो तरह की होती है, हमने देख लिया, प्राइमरी और फ्लड गन।
तो इलेक्ट्रॉन गन क्या करती है, इसमें से इलेक्ट्रॉन प्रोड्यूस होते हैं जो कि स्क्रीन की तरफ फॉरवर्ड कराए जाते हैं, फॉस्फोरस कोटेड स्क्रीन के ऊपर हिट होते हैं। फॉस्फोरस कोटेड स्क्रीन जो कि सरफेस का सीआरटी है, कैथोड रे, ठीक है, सरफेस का सीआरटी है, यानी कि वो स्क्रीन जहाँ पे हमें डिस्प्ले दिखेगा वो उसके बैक साइड जो पूरा फॉस्फोरस कवर किया होता है, और जैसी हाई परसिस्टेंस वाली लाइट मतलब इलेक्ट्रॉन उस पर हिट करता है तो वहाँ पे एक बहुत ही ज़्यादा हाई परसिस्टेंस वाली लाइट जनरेट होती है, एकदम ग्रीन कलर की ग्लोइंग लाइट आपको दिखती है, ठीक है। फिर स्टोरेज मैश, स्टोरेज मैश क्या होता है, ठीक है, बहुत ही पतला हाई क्वालिटी का वायर होता है जो कि डाई इलेक्ट्रिक मटेरियल के साथ में कोट किया जाता है, उसको जस्ट इसको जो फॉस्फोरस कोटेड स्क्रीन के जस्ट पीछे जो है लगाया जाता है। प्राइमरी गन क्या करती है, वो पॉजिटिव चार्ज जो होती है इस ग्रिड पे अप्लाई करती है, वो ये जो उसको फास्फोरस कोटेड स्क्रीन पे ट्रांसफर कर देती है कंटिन्यूस, ताकि जो है इलेक्ट्रॉन जो आ करके हिट हो रहे हैं, ठीक है, उनको वापस स्क्रीन को रेंडर भी करना पड़ेगा ना कंटिन्यूटी में, तो वो काम जो है स्टोरेज मैश करता है, ठीक है। तो ये जो है स्टोरेज मैश क्या कर रहा है, दो काम कर रहा है, एक तो जो भी ऑब्जेक्ट या कैरेक्टर शो कराना उसको डिस्प्ले करके बनाए रखने का लगातार, और प्लस जब उसका टास्क पूरा हो जाए तो स्क्रीन को रेंडर करके फ्री कर देने का। कलेक्टर जो है, ठीक है, ये जो ग्रिड है ये स्टोरेज मैश के जस्ट पीछे होती है, और इसका मेन पर्पज क्या होता है, नेगेटिवली चार्ज ग्रिड जो है इसको स्मूथ और मतलब इसके थ्रू जो है इलेक्ट्रॉन्स को जो है इजी वे में आगे की तरफ फॉरवर्ड करना, तो ये इसका काम रहता है। ये देखिए बिल्कुल इस तरह से यहाँ फ्लड गन और प्राइमरी गन से इलेक्ट्रॉन्स निकलते हैं। ये है आपका फोरकर्जन एंड डिफ्लेक्शन सिस्टम, इनकी मदद से इलेक्ट्रॉन्स को यहाँ हिट किया जाता है। यहाँ पीछे आपकी कलेक्टर मैश है, ठीक है, एंड then वहाँ पे इलेक्ट्रॉन जब हिट करते हैं तो फॉस्फोरस कोटेड लेयर पे जो है ग्लो होता है, देन आपको स्क्रीन पे ऑब्जेक्ट नजर आते हैं। ये देखिए इस तरह से, ठीक है। तो ये होता है आपका DVST. तो ये डिस्प्ले डिवाइस है, लेकिन ये specific type of display device है। हमारा एक तरह से देखें तो एंड यूज़र या नॉर्मल यूज़र्स का इसके लिए कोई यूज़फुलनेस नहीं है। ये इंजीनियरिंग में, मेडिकल साइंस में, मिलिट्रीज़ के अंदर वहाँ काम में आती है। ओके, Advantages की बात करें, लेस टाइम कंज्यूमिंग, टाइम बहुत कम कंज्यूम करती है, क्योंकि यहाँ पे कोई बीच में ना तो कोई सी आर टी नथिंग है, सीधा इलेक्ट्रॉन हिट कर रहा हो जो है इमेज को जो शो मतलब कैरेक्टर को शो कर रहा है, इमेज तो शो नहीं हो सकती। नो रिफ्रेशिंग रिक्वायर्ड, ठीक है, रिफ्रेशिंग रिक्वायर्ड क्यों नहीं, क्योंकि रेंडरिंग जो है वो पॉजिटिव फ्रेम जो पीछे लग रही है वो लगातार कर दी है। हाई रिजोल्यूशन, ठीक है, लेस कॉस्ट, बहुत कम, मतलब काफ़ी सस्ता, पर हालांकि इसका हम यूज, अगर जैसे आप ले भी आओगे आप इसका यूज़ क्या करोगे, ठीक है। सो और एक और चीज़ मैं बताना भूल गया, ये जो है ना, ये पता है गेम चल रहा है, यहाँ पे एक वीडियो गेम खेला जाता है, ठीक है, बड़ी कमाल की बात है, इसका कंट्रोलर अलग है, और ये स्टार्टिंग, सबसे स्टार्टिंग के जो है एल्गोरिदम्स थे जिनके थ्रू computer बनाया गया था, ठीक है। डिसएडवांटेज की बात करें, ठीक है, तो एक specific part of the image can not be add, मतलब इमेज दिखेगी तो पूरी दिखेगी, पूरी, आप उसको हटा नहीं सकते कि मैं टी ओ के दिखो ई नहीं दिखो, भाई वो नहीं हो सकता। जो आपने यहाँ पे इस जगह पे प्राइमरी गन को जो आपने कमांड्स दिए हैं, जो इमेज फॉर्मेट आपको दिया है, वो इसको कैरी करके उसी हिसाब से इलेक्ट्रॉन रिलीज करेगी। यहीं पे आप चाहो तो इमेज को आप रिफ्रेश कर सकते हो, इरेज नहीं कर सकते, ठीक है। रिफ्रेश करके आप ई हटा दो, टी के ही दिखेगा अगली साइकिल में, ठीक है। They do not display colour, साफ बात है भाई, प्लेन ग्रीन कलर दिखेगा आपको, ठीक है, ज़्यादा से ज़्यादा येलो, उससे ज़्यादा इस स्क्रीन पर कोई कलर नहीं दिखेगा आपको, ठीक है।
तो ये होता है DVST. अब बात करते हैं Plasma Display की। देखिए प्लाज्मा एक बड़ी ही कमाल की कंडीशन होती है। Plasma is a kind of fourth condition. हमने लिक्विड देखे, हमने सॉलिड देखे, हमने जो है गैस देखा, लेकिन प्लाज्मा एक ऐसी कंडीशन है जो कि लिक्विड और गैस कंडीशन, गैस कंडीशन का कॉम्बिनेशन होता है। एक्चुअली प्लाज्मा के अंदर आ, किसी भी मटेरियल के आयंस और उसके जो है क्या बोल सकते हैं हम एटम्स दोनों मिल करके रहते हैं। एक ऐसी कंडीशन जहाँ पे जो है ऑब्जेक्ट ना ही पूरी तरह से लिक्विड है और ना ही पूरी तरह से गैस है, बल्कि वो ह्यूमिडिटी कोटेड जो है मॉलिक्यूल्स के रूप में मौजूद है, ठीक है। सो, अब अगर हम बात करें तो इसके कंपोनेंट्स की, तो anode, cathode, gas plates, fluorescent cells और ये चारों चीज़ें जो हैं, ठीक है, ये चारों एज ए कंपोनेंट की तरह काम आती है। एनोड क्या काम में आता है, ये पॉजिटिव वोल्टेज देने के काम में आता है, ठीक है, इसमें लाइन वायर्स भी होता है। कैथोड जो कहता है नेगेटिव वोल्टेज देने के काम आता है गैस सेल्स को, इसके अंदर फाइन वायर्स होता है। गैस प्लेट जो होती है ये कैपेसिटर्स की तरह वर्क करती है, जब हम इनको वोल्टेज पास करते हैं तो सेल जो है वो लाइट रेगुलरली पास करने लग जाता है। फ्लोरेसेंट सेल क्या करती है, ये small packet of gas liquid है, जब वोल्टेज के थ्रू पास होता है, ठीक है, तो इस नियॉन गैस को जब गैस क्या बोलते हैं मतलब इलेक्ट्रिसिटी जब वोल्टेज पास करते हैं तो ये लाइट एमिट करती है, ठीक है। उससे पहले एक बार ये देख लीजिए, ये R G B red green blue के फॉर्मेट में ये अरेंज है, ठीक है। यहाँ पे अगर हम देखें तो ये जो है इनका फॉस्फोरस है, यहाँ पे ये देखिए फॉस्फोरस भरा हुआ है रेड कलर का, ग्रीन कलर का, ब्लू कलर का। ये हमारा ये जो एक आर जी बी का पूरा सेट है ये पिक्सल कहलाता है, ठीक है। ये हमारा एम जी एल है और ये डिस्प्ले इलेक्ट्रोड ऊपर की तरफ, ठीक है। अब बात करते हैं हम इधर, यहाँ पे देख लेते हैं, ये एक सेल, ये जो सेल दिख रहा है ना ये वाला, ये इस सेल को देखिए ऐसे समझते हैं, ये जो है ये आपका फॉस्फोरस है, ठीक है। ये पिक्सल बैरियर है जो फॉस्फोरस को बाहर आने से रोकता है, पिक्सल की बाउंडेशन भी फिक्स करते हैं, वरना पता लगेगा कि लाइट जो है आ, मतलब जो पिक्सल से ऊपर जाकर के लाइट इतना सा पिक्सल कैपेसिटी लाइट ऐसे ग्लो कर रहा है पूरा, उसको रोकने के लिए। और इस पूरे चैम्बर को किससे कवर करते हैं, इसका इससे कवर करते हैं। ये है आपका फ्रंट ग्लास प्लेट, ठीक है। ये है आपका डाई इलेक्ट्रिक लेयर जो कि इलेक्ट्रिक इलेक्ट्रॉन्स को बाहर की तरफ नहीं जाने देता, और ये है डिस्प्ले इलेक्ट्रोड्स, ठीक है, और ये है सरफेस डिस्चार्ज। तो जैसे ही इस गैस के अंदर मतलब इस फॉस्फोरस के ये, ये पूरा कंप्लीट पैक चैम्बर, इसके अंदर जैसे ही हल्की सी जो है यूवी रेस पास करी जाती है, फॉस्फोरस जो है ये प्लाज्मा स्टेट में आने लगता है। और उसी टाइम पे जैसे प्लाज्मा स्टेट पे आता है, ठीक है, तो इसमें से जिस तरह की लाइट जनरेट करी जाएगी, जिस तरह का फॉस्फोरस कलर ये होल्ड किए हुए है, उसकी हल्की सी गैस क्रिएट होगी एंड देन उसमें से जो है आपके जो है लाइट को क्रॉस कराया जाएगा, तो लाइट उस कलर को होल्ड करके ग्लास में से आर पार निकल जाएगी और उस कलर को आगे स्क्रीन पर डिस्प्ले करेगी। ये बिल्कुल इस तरह से, ठीक है। वैसे डायग्राम देखने में काफ़ी अच्छा लग रहा है, ये वाला काफ़ी अट्रैक्टिव है। हाँ, देन बात करते हैं, देखिए बिल्कुल इस तरह से ये पीछे जो है ये रियल ग्लास प्लेट है, ये जो फ्रंट ग्लास प्लेट है, ठीक है। ये जो लग रहा है ये है हमारा डाई इलेक्ट्रिक लेयर, ठीक है। एंड देन ये है आपका मैग्नीशियम ऑक्साइड कोटिंग इसके ऊपर कर रखी है। ये है डिस्प्ले इलेक्ट्रोड्स हमारे inside the dielectric layer के अंदर, ठीक है। फिर बात करें ये जो है हमारा ये डाई इलेक्ट्रिक लेयर पीछे की तरफ भी है, ये एड्रेस इलेक्ट्रोड्स है, ठीक है। एंड देन फिर बात करें ये हमारे पिक्सल्स है आरजीबी, ठीक है, और ये phosphorus coating in plasma cells, ठीक है। तो जैसे ही इनको हीट या मतलब हीट पास होती है, ठीक है, यहाँ पे गैस बनने लगती है एंड ये गैस जो है इसी कलर प्रॉपर्टी को शो करती है। जैसे इसमें से लाइट निकलती है वो लाइट उस कलर प्रॉपर्टी को आगे फॉरवर्ड करते हुए, एनहेंस करते हुए आगे की तरफ फॉरवर्ड हो जाती है और इस तरह से प्लाज्मा के अंदर कलर दिखते हैं। एलईडी और एलसीडी के मुकाबले प्लाज्मा बहुत ही ज़्यादा एडवांस टेक्नोलॉजी है। इसकी कलर ब्राइटनेस, इसकी स्मूथनेस, इसकी कॉन्ट्रास्ट मतलब बहुत ही ज़्यादा स्मूथ होता है और इसका जो व्यू एक्सपीरियंस है बहुत ही लाजवाब होता है। प्लाज्मा काफ़ी ज़्यादा कॉस्टली भी होता है just because of its mechanism, वो उतना ही ज़्यादा अनस्टेबल भी, यानी एक बहुत ही सोफिस्टिकेटेड डिवाइस होता है। प्लाज्मा टीवी अगर गिर जाए, ठीक है, या कोई जोर से उसको पंच कर दिया, किसी भी ऑब्जेक्ट से उसको हिट कर दिया जाए तो प्लाज्मा सेल्स डिस्ट्रॉय हो जाते हैं एंड then inking का इशू शुरू हो जाता है। इंकिंग का इशू का मतलब पूरे स्क्रीन में जो है आपको धीरे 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 पहले ब्लू कलर दिखेगा, फिर पूरे में ब्लैक कलर दिखने लग जाएगा। एंड प्लाज्मा अगर सेल्स जो है वो डिस्ट्रॉय हो गए तो आपका पूरा टीवी ही डैमेज हो जाएगा, उसका रिपेयरिंग कॉस्ट इतना ज़्यादा है उसके बजाय आप नया टीवी ले आएंगे। तो अगर आप प्लाज्मा खरीदने का मूड बना रहे हैं तो आपको ध्यान रखना होगा कि एक सोफिस्टिकेटेड डिवाइस है, ठीक है। ये को देखिए एलसीडी के मुकाबले अगर हम प्लाज्मा में देखें, देखिए एलसीडी में तो क्या होता था, यहाँ पर ना जो है क्या बोलते हैं लिक्विड क्रिस्टल डिस्प्ले जो है वो अलग अलग लाइट कॉम्बिनेशन को जनरेट करते थे। लेकिन यहाँ पे अगर हम देखें इधर इस जगह पे, ये देखिए ये फॉस्फोरस के गैस पार्टिकल्स बन रहे हैं, रेड के, ग्रीन के, ब्लू के। तो जब लाइट इनमें से क्रॉस होती है तो इन बबल्स में से क्रॉस होकर के जाती है, इन पार्टिकल्स में से, दैट्स वाई उनकी एनहेंसमेंट वो बहुत ज़्यादा एनहेंसमेंट हो जाता है, एकदम नेचुरल लाइट जनरेट हो रही है, कोई आर्टिफिशियल फिल्टर इसमें आपने अलाइन नहीं किया है, नेचुरल लाइट जो है बिल्कुल क्रॉस हो रही है। बिल्कुल वैसा एग्जांपल हो गया कि एक रेड कलर के ग्लास के दूसरी तरफ अगर आप देखते हैं तो आपको हर चीज़ रेड कलर की नजर आएगी, अगर आप ग्रीन कलर के ग्लास के दूसरी तरफ देखते हैं तो हर चीज़ ग्रीन नजर आएगी। तो उसी तरह से यहाँ पे जो है प्लाज्मा वर्क कर रहा है, ठीक है। So plasma is the very best example, very good example. And plasma जो है ये सबसे ज़्यादा बेटर जो है आपको डिस्प्ले एक्सपीरियंस देगा। Advantages, वॉल माउंटेड, इसको दीवार पे लगा सकते हैं, तो इन पे लगाने की जरूरत नहीं है। वैसे तो L C D, L E D भी फ्लैट पैनल जितने भी आते हैं वो वॉल माउंटेड के फैसिलिटी के साथ आते हैं, लेकिन प्लाज्मा का जो है वेट काफ़ी कम होता है, ठीक है, बहुत ही ज़्यादा स्लिम होती है। वाइडर एंगल, वाइडर एंगल का मतलब क्या है, देखिए आप जब भी किसी स्क्रीन को एकदम सामने से देखते हो तो आपको क्लियरिटी साफ दिखती है, लेकिन जब आप स्क्रीन के लेफ्ट कॉर्नर एज में या राइट एज में जाएंगे या ऊपर नीचे से देखते हो आपको डिस्प्ले दिखना बंद हो जाता है। लेकिन वाइडर एंगल का मतलब क्या होता है, 180 डिग्री वाइडर एंगल का मतलब ये हो गया कि आप ठेठ एज पे चले गए स्क्रीन के और फिर आप बिल्कुल एज से स्क्रीन को देख रहे हैं तब भी आपको स्क्रीन नजर आ रही है। बहुत ही कमाल की बात होती है, इसको बोलते हैं वाइडर एंगल। ये एक दिन में नहीं हुआ, इस कंसेप्ट को हासिल करने में कई साल लग गए थे, ठीक है। इससे क्या होता है कि व्यूइंग एक्सपीरियंस काफ़ी ज़्यादा एडवांस हो जाता है और किसी भी एंगल से जो बैठ के पर्सन टीवी देख रहे हैं उन सबको ये लगता है टीवी उनके सामने है, ठीक है।
सो, बात करें डिसएडवांटेज की, फॉस्फोरस जो है अपनी ल्यूमिनोसिटी बहुत जल्दी खोने लगते हैं वक्त के साथ। बात ऑब्वियसली बात है भाई, वो इंक कोटेड, आप बार बार ठंडा कर दो गर्म कर दो, ठंडा कर दो गर्म कर दो, धीरे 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 क्या होता है, फॉस्फोरस जो है अपनी ल्यूमिनोसिटी, अपनी जो उज्ज्वलता जो होती है, जो चमक जो होती है उसी कलर की, ठीक है, वो खोने लग जाते हैं, ठीक है। ये एलसीडी के मुकाबले काफ़ी ज़्यादा इलेक्ट्रिक कंज्यूम करते हैं क्योंकि यहाँ पे हीट हीटिंग प्रोसेस काम लिया जा रहा है। लार्ज साइज़, ये प्लाज्मा छोटे छोटे नहीं बनाए जा सकते, ये बड़ी साइज़ में बनाए जाते हैं, ठीक है, ये इसका डिसएडवांटेज है। तो ये था ऑल अबाउट आपका जो है DVST और प्लाज्मा, ठीक है। तो मैं उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो अच्छे से समझ में आ गया होगा। फिर भी अगर आपके मन में कोई भी डाउट या कोई क्वेरी या कोई सजेशन या फीडबैक है तो हमें कमेंट बॉक्स में लिख करके बताएं। हमारे इस वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि इसी तरह के वीडियो के नोटिफिकेशन आपको आगे भी मिलते रहेंगे। हमारे इस वीडियो के नोट्स आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अवेलेबल हो जाएंगे। हमने अभी तक जितने भी वीडियोस बनाए हैं उनके लिंक और उनके नोट्स के लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अवेलेबल हो जाएंगे। The Crazy Programmers की तरफ से आज के लिए बस इतना ही।